और आज एक और इंपॉर्टेंट जो खबर आई है वो IPO लिस्टिंग से जुड़ी हुई खबर आई है। मार्केट रेगुलेटर SEBI ने एक नया प्रस्ताव रखा है कि छह दिन की जगह तीन दिन लिस्टिंग का टाइम किया जाए, IPO की लिस्टिंग का समय घटेगा। ज्यादा जानकारी के लिए ब्रजेश कुमार इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं। ब्रजेश जी, बताइए क्या खबर है?
मार्केट रेगुलेटर SEBI ने कंपनियों के इशू की लिस्टिंग के लिए मियाद घटाने का प्रस्ताव किया है, जिसके तहत कंपनियाँ इशू बंद होने के तीन दिन बाद लिस्ट करा सकेंगी। अभी जो ये मियाद है वो इशू बंद होने के छह दिन बाद की है। इसके पीछे SEBI का यह कहना है कि जब से यूपीआई टेक्नोलॉजी आई है और दूसरे टेक्नोलॉजी में जो बदलाव हुए हैं उसकी वजह से इस टाइमलाइन को घटाया जा सकता है और इसके लिए जो सारे सिस्टम हैं, जो सारे स्टेक होल्डर्स हैं इसमें, चाहे वो एनपीसीआई हो, चाहे एक्सचेंज हो या बाकी दूसरे जो हैं, वो सभी के सभी लोग तैयार हैं और इसको बाकायदा चेक कर लिया गया है। अब जब ये मियाद घटेगी तो इसमें कई सारी जो टाइमलाइन है उनमें भी बदलाव होगा। अभी नियम अभी जो है यह है कि इशू जिस दिन बंद हो रहा होता है उस दिन शाम को पाँच बजे तक रिटेल निवेशक अपनी अर्जी लगा सकते हैं। लेकिन अब जब नई व्यवस्था जो जिसका प्रस्ताव किया गया है उसमें अगर कोई फिजिकल अर्जी दे रहा होगा तो वो केवल शाम को, वो केवल दोपहर एक बजे तक अपनी अर्जी लगा पाएगा, जबकि अगर इलेक्ट्रॉनिक मोड में दे रहा होगा तो शाम को चार बजे तक अपनी अर्जी लगा पाएगा। लेकिन अगर किसी के पास ऑनलाइन अस्बा की सुविधा का लाभ ले रहा है, साथ ही उसके पास थ्री इन वन वाले अकाउंट हैं, तो वो शाम को पाँच बजे तक अपनी अर्जी लगा सकेंगे। अब अलॉटमेंट और दूसरी चीजें किस तरह से होंगी ये भी समझना जरूरी है। इशू बंद होने के बाद शाम इशू बंद होने के बाद अगले दिन शाम को छह बजे तक शेयरों का अलॉटमेंट हो जाएगा, यानी पता चल जाएगा कि आपको शेयर मिला है या नहीं मिला है। अगर इसके इसके बाद अगर आपको शेयर नहीं मिला है तो इशू के बंद होने के दो दिन बाद शाम चार बजे तक आपका पैसा रिफंड आ जाएगा, या आपका पैसा अगर ब्लॉक हुआ है तो वो अनब्लॉक हो जाएगा।
और ब्रजेश जी, mutual funds में गड़बड़ियों को रोकने के लिए क्या नियम लाने का प्रस्ताव है?
जी हाँ, दूसरा जो बड़ा प्रस्ताव है वो mutual funds को लेकर है। उसमें mutual funds में जो गड़बड़ियाँ हाल के दिनों में दिखी हैं, खासतौर पर फ्रंट रनिंग की या दूसरे किस्म की जो गड़बड़ियाँ दिखी हैं, उसके बाद SEBI ने ये फैसला लिया, ये प्रस्ताव किया है कि यहाँ गड़बड़ियों को रोकने के लिए इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म होना चाहिए। इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म का मतलब यह है कि अगर कोई गड़बड़ी पाई जाती है या वहाँ की व्यवस्था में निगरानी जो की जो व्यवस्था है उस व्यवस्था का बाकायदा लिखित प्रारूप होना चाहिए। यानी अगर कोई गड़बड़ी पाई जाती है तो क्या-क्या कदम उठाए जाने हैं, ये सारा सब कुछ लिखित में पॉलिसी के तौर पर उस mutual fund में होना चाहिए। इस तो ये इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म बनाने का मतलब इसके पीछे मकसद एक ये भी है कि अभी अगर आप देखें तो स्टॉक एक्सचेंजेस के लिए बना हुआ है, ये जो बड़े ब्रोकर्स हैं उनके लिए बना हुआ है। तो SEBI इसके दायरे में mutual funds को भी लाना चाहता है। खासतौर पर हाल के बरसों में अगर देखें जिस तरह की घटनाएं हुई हैं फ्रंट रनिंग को लेकर, उसकी वजह से ये व्यवस्था लाई जा रही है। अब इसमें क्या कहा गया है? इसमें यह कहा गया कि इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म बने, सारी निगरानी हो, इसका जिम्मा एमडी, सीईओ, कंप्लायंस ऑफिसर और जो दूसरे बड़े अधिकारी हैं mutual fund के, उनके ऊपर होगा। अगर नहीं होता है, इस तरह की व्यवस्था नहीं बनती है, तो इसके लिए टॉप मैनेजमेंट जो है वो जिम्मेदार होगा। इसमें यह कहा गया है निगरानी के लिए इंटरेस्टिंग चीज कही गई है कि गड़बड़ी पर नजर रखने के लिए आप लोगों की लाइफस्टाइल भी चेक करें, ईमेल चैट के रिकॉर्ड देखें, सीसीटीवी फुटेज से भी निगरानी की जानी चाहिए। जरूरत पड़े तो एक्सचेंज से जो ट्रेडिंग एक्टिविटी है उसकी जानकारी भी मंगा करके देखी जाए।